Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को like share and subscribe करना ना भूले। तो ये देखिए, आज हम लोग आए हुए हैं रोड के साइड में। आपको इस तरह से bamboo chicken, बॉम्बू बिरयानी मिल जाएगा। तो आज हम लोग लेने आए हैं bamboo chicken, जो कि इस तरह से ट्रेडिशनल वे पे बॉम्बू के अंदर चिकन को मैरिनेट करके डाल के बनाया जाता है। यह बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि इसमें कोई ऑयल वगैरह ऐड इस, इन लोगों ने नहीं किया है, बिल्कुल ट्रेडिशनल वे में बनाया जा रहा है। और अगर आपको स्पाइसी चिकन पसंद है तो आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए, आपको अच्छा लगेगा, बहुत ही स्पाइसी होती है ये। और इस तरह से देखिए पूरा आग में इसे देखिए इस तरह से सेका जाता है, अंदर में चिकन को डाल दिया जाता है। और ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं bamboo chicken 199, bamboo biryani 199, इस तरह से इसका प्राइस है। और ये आपको रोड के साइड में मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग देखिए आए हैं रोड के साइड में हैदराबाद में। ये देखिए आपको इस तरह से bamboo chicken, bamboo biryani, bamboo biryani Sunday Sunday को मिलती है यहाँ पे। और आज हम लोग लेने आए हैं bamboo chicken. मैंने तो पहले कभी ट्राई नहीं किया है। तो देखिए अच्छे से इसे पाँच से दस मिनट तक पूरा फुल आग में देखिए चारों तरफ से अच्छे से पकाया जाता है ताकि चिकन पूरा अच्छे से पक जाए। देखिए जो बॉम्बू है आपको स्टार्टिंग में ग्रीन दिखेगा और वो उसे पक आके ये लोग पूरा ब्लैक कर देते हैं, बाहर से पूरा काला हो जाता है, ये अच्छे से पक जाता है अंदर में भी। तो मैं आपको दिखाऊंगी चिकन भी कि वो कैसा रहता है। और ये देखिए मैं भी आपको पकता हुआ दिखा रही हूँ बॉम्बू के साथ, कैसे इन लोग आग में इसे रोस्ट कर रहे हैं, देख सकते हैं। इस तरह से बॉम्बू होता है और इसे चारों तरफ से इन लोग अच्छे से सेकते हैं। और ये देखिए रोड रोड के साइड में ये मिल जाती है, कोई इसमें मतलब ऑयल वगैरह नहीं होता है, हेल्दी होता है, ट्रेडिशनल वे में इसे बनाया जाता है। बॉम्बू के अंदर डाल के इस तरह से देखिए इसे अच्छे से पकाया जाता है चारों तरफ से। तो ये देखिए, तो ये इसका प्रोसेस आप देख सकते हैं। चिकन को मैरिनेट कर दिया इन लोगों ने और इसे बम्बू के अंदर डाल दिया है और इसे अच्छे से रोस्ट कर रहे हैं। देखिए जब तक कि पूरा अच्छे से पक ना जाए। और ये देखिए बम्बू पूरा आपको ब्लैक दिखेगा, इसे इतना इन लोग सेक देते हैं ये पूरा बाहर से पूरा काला हो जाता है और अंदर से भी जो चिकन होता है बिल्कुल पक जाता है। मैं आपको चिकन भी दिखाऊंगी कि वो कैसा रहता है। हम लोग बिरयानी यहाँ पे संडे संडे को मिल जाता है, तो आज हम लोग यहाँ पे आए हैं bamboo chicken लेने के लिए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोसेस। और अगर आपको स्पाइसी चिकन पसंद है तो आप bamboo chicken भी ट्राई कर सकते हैं। हेल्दी, स्पाइसी और कुछ एक अलग सा फ्लेवर एंड टेस्ट आपको मिलेगा। तो ये देखिए हम लोगों ने यहाँ पे bamboo chicken पार्सल घर ले आया है। अब मैं आपको इसे खोल के दिखाऊंगी कि यह है कैसा। पूरा पेपर में इन लोगों ने रैप करके दिया है क्योंकि ये काफ़ी गर्म है, अभी भी ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है क्योंकि पूरा आग में इसे सेका गया है चारों तरफ से। इस तरह से देखिए आपको ये पूरा दिखेगा, बड़ा सा बॉम्बू है इसके अंदर, पेपर में फोल्ड करके मिला है। और ऑनियंस एंड कुछ लेमन भी दिए गए हैं इसके साथ ही bamboo chicken के साथ। तो मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूँ। तो इस देखिए इस साइड से ये ओपन होगा और इसे खोल के देखते हैं कि जो bamboo chicken है वो है कैसा, मैं आपको दिखाने वाली हूँ। और ये देखिए इस तरह से वाइट कलर का यहाँ पे लगा हुआ है पेपर और बहुत ही ज़्यादा गर्म है, मैं क्या बताऊँ आपको, क्योंकि पूरा आग में सेकाया हुआ है ये, तो गर्म तो बहुत ही ज़्यादा है। और इसे चलिए निकाल के देखते हैं प्लेट में। इस तरह से ये देखिए इसे अच्छे से फोल्ड किया गया है ताकि कोई चिकन वगैरह बाहर ना निकल जाए। इसमें पत्ते वगैरह डाल के इसे देखिए। और ये रहा चिकन के पीसेस, मसाले में मैरिनेट करके पका हुआ, एकदम हेल्दी है ये। स्वाद तो कुछ ख़ास मुझे नहीं लगा इसका, पर ये काफ़ी हेल्दी होता है क्योंकि इसमें कुछ ऑयल वगैरह नहीं रहता है। तो इस तरह से देखिए काफ़ी सारे चिकन है इसमें, ढाई सौ ग्राम आसपास। तो इस तरह से पूरा इसे अच्छे से पैक कर दिया गया है अंदर में और ये अच्छे से पक गए हैं। तो इस तरह से देखिए इसे मैं इस तरह से बॉम्बो से निकाल रही हूँ और बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी होता है ये चिकन। और अगर आपने नहीं ट्राई किया है तो आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। स्पाइसी bamboo chicken कुछ अलग फ्लेवर, कुछ अलग टेस्ट आपको यहाँ पे मिलेगा और ये हेल्दी भी होता है, स्पाइसी भी होता है और आपको आराम से हैदराबाद में मिल जाएगा। Thank you for watching this video.